हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आज का ये जो वीडियो है ये है बाबा सिद्ध चानो के ऊपर। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यह जो बाबा सिद्ध चानो जी का मंदिर है ये समैला नामक स्थान में स्थित है और डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर है। और ये रास्ता आप जैसे देख रहे हैं, जैसे ही आप यहाँ समैला मंदिर में पहुँचते हैं तो ये रास्ता मंदिर के लिए जाता है ऊपर। और यहाँ ये विभिन्न प्रकार की जो हैं शॉप्स यहाँ हैं, तो यहाँ से आप अपनी ज़रूरत का सामान भी यहाँ से आप खरीद सकते हैं। तो यहाँ बच्चों के खिलौने और आप घर में जो प्रयोग करते हैं इस तरह के जो हैं यहाँ कई चीज़ें जो हैं रखी गई हैं जो आप घर में यूज़ करते हैं। तो बाकी यहाँ आप देख सकते हैं ये जो रास्ता है काफ़ी बड़ा नहीं है, छोटा सा रास्ता है नीचे मेन रोड में से। और यहाँ से आप धूप सामग्री, प्रसाद जो भी आप लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं मंदिर में चढ़ाने के लिए। तो कुछ लोगों को इस मंदिर के बारे में जो है ज़्यादा मालूम नहीं है, तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस मंदिर के बारे में पता चले। ये बाबा सिद्ध चानो जी हैं और इनका मंदिर ये समैला में है और ये डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में है। और ये समैला जो है आ, इसके बारे में आपको मैं भी जानकारी देता हूँ। जैसे कि आजकल कोविड है तो आप जैसे देख पा रहे हैं जिस तरह की यहाँ इंस्ट्रक्शंस जो हैं दी गई हैं पूरी तरह से। तो यहाँ मंदिर का सामान और यहाँ से जो है आप जैसे ही अंदर जाते हैं तो यहाँ से आपके जो है सैनिटाइज़र भी आपको आपके हैंड जो हैं सैनिटाइज़ किए जाते हैं मंदिर में प्रवेश करने से पहले। और जैसे मैं आपको बताऊं, जिस तरह से मैं मैं आपको ये दिखा रहा हूं, यहाँ जो है इस मंदिर का प्रवेश इस तरह से है और ये कुछ इस तरह का एक छोटा सा रास्ता है मंदिर तक जाने के लिए। कुछ ज़्यादा स्पेस यहाँ नहीं है और लोगों की कतार जो है यहाँ काफ़ी ज़्यादा होती है। तो आजकल जैसे कि आपको मालूम है कोविड का टाइम है तो इतने ज़्यादा जो लोग हैं यहाँ नहीं हैं। तो अभी जो यहाँ इस मंदिर में इन्होंने ये किया हुआ है, जो भी यहाँ लोग जो हैं अपनी श्रद्धा से चढ़ा चढ़ाते हैं, जो भी चढ़ावा यहाँ चढ़ाते हैं, तो यहाँ इन्होंने देखो इंस्ट्रक्शन जो है पूरी लिखी हुई है। और ये जो जो भी चढ़ावा है यहाँ आ जो है चढ़ाया जाता है। पहले क्या था कि पहले जो सारा चढ़ावा था मंदिर के अंदर लिया जाता था, लेकिन अभी जो है इन्होंने यहाँ जो है चेंज कर दिया है, जो चढ़ावा है आपको यहीं चढ़ाना पड़ेगा। तो ये कुछ इस तरह का यहाँ का नज़ारा है। और मैं आपको एक बात बता दूँ, यहाँ जो है मंदिर के प्रांगण में या मंदिर के अंदर वीडियो शूट करना अलाउ नहीं है, तो मैं बिल्कुल भी अंदर का जो दृश्य है आपको नहीं दिखा सकता। तो बिल्कुल मैं अंदर का वीडियो नहीं बना सकता हूँ क्योंकि परमिशन यहाँ नहीं है। तो यहाँ तक जो है वीडियो की परमिशन मुझे मिली और यहाँ तक मैंने वीडियो बनाया। और ये आप जैसे देख पा रहे हैं, छोटी सी मार्केट भी यहाँ है बाहर, जो रोड, मेन रोड जो यहाँ तक आता है। तो यहाँ जो है काफ़ी सारी चीज़ें हैं, आप ले सकते हैं, बाय कर सकते हैं, आपके ज़रूरत की काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ आपको मिल जाएंगी। तो इस मंदिर में जो है वैसे श्रद्धालु काफ़ी दूर दूर से यहाँ आते हैं और जब यहाँ कोविड नहीं था उससे पहले यहाँ काफ़ी जो है भीड़ आपको देखने को मिल सकती है और इससे पहले भीड़ काफ़ी थी कोविड से पहले। तो जैसे मैं आपको बताऊं, मैं इसके बारे में आपको बता रहा था, ये डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में पड़ता है। और ये जो रोड आपने अगर सुना होगा तो ये महारल बिझड़ जो रोड है, इस रोड पर से ही एक लिंक रोड जाता है और ये महारल बिझड़ रोड में से लगभग दो किलोमीटर आपको और आगे आना पड़ेगा समैला मंदिर तक। और बिल्कुल पक्का रोड है, बिल्कुल आप अपने वाहन से यहाँ तक आ सकते हैं इजीली। और काफ़ी पार्किंग एरिया भी यहाँ है, अगर आप यहाँ तक अपनी कार या अपने व्हीकल को लाना सक चाहते हैं तो बिल्कुल आप ला सकते हैं। और इससे पीछे भी पार्किंग जो है काफ़ी वाइड एरिया है। ये तो बिल्कुल यहाँ मंदिर का आगे का पूरा नज़ारा है, इससे पीछे भी पार्किंग के लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, आप वहाँ भी अपने वाहन को जो है खड़ा कर सकते हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि इस आ, मंदिर के बारे में लोगों को पता चले, जानकारी मिले। बाबा सिद्ध चानों जी का ये मंदिर है। और ये वीडियो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर और मेरे फेसबुक पेज पर अवेलेबल हो जाएगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको कोई भी क्वेश्चन इस वीडियो के बारे में, इस लोकेशन के बारे में है तो आप बिल्कुल आप अपना क्वेश्चन जो है कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।